Hello friends, welcome to your own channel how to. तो आज हम आपके लिए मैन्युफैक्चरिंग ऑफ आलमंड क्रीम इस पे एक बिजनेस लेके आए हैं। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस बिजनेस में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इस क्रीम को बना सकते हो। इस क्रीम के फ़ायदे बताती हूँ मैं आपको। सबसे पहले मार्केट में आजकल बहुत सारी क्रीम्स अवेलेबल हैं, बहुत सारी, जिसमें अनलिमिटेड केमिकल्स इंक्लूडेड है और जो बॉडी के लिए, आपके फेस के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। तो अब लोग ऐसी क्रीम्स प्रेफर कर रहे हैं, ऐसी क्रीम्स ढूंढ रहे हैं जो लोगों के लिए अच्छी हो, उनके फेस, उनकी बॉडी को अफेक्ट नहीं करे वो क्रीम, उस टाइप की क्रीम्स को ढूंढ रहे हैं। तो ये जो क्रीम आज मैं आपको बता रही हूँ ये केमिकल लेस है, इसमें केमिकल बिल्कुल भी नहीं है। तो ये ही एक आपके मार्केटिंग का जरिया हो गया कि आप एक ऐसा प्रोडक्ट सेल कर रहे हो जिसमें केमिकल्स नहीं है और जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन से Raw Materials आपको यूज़ करने हैं, कितना Profit, कितना Investment आपको करना पड़ेगा, कौन सी मशीन्स आपको यूज़ करने पड़ेंगे, कौन से इक्विपमेंट्स आपको यूज़ करने पड़ेंगे, कितना एरिया में आप अपना काम कर सकते हो और क्या प्रोसीजर होगा इस क्रीम को बनाने के लिए, कितना मैन पावर, कितने लोग आपको चाहिए होंगे और कितनी इलेक्ट्रिसिटी आपको चाहिए होगी। ये सारी चीज़ें हम हमारी वीडियो में आज आपको बताने वाले हैं। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही बेनिफिशियल और डिमांडिंग वीडियो है, मतलब इसकी कभी भी डिमांड कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन। सबसे पहले बात करते हैं इंडियन कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में, जिसके अंदर skin care, hair care, colour of cosmetics, oral segment, fragrance, ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती है। तो आज हम आपके लिए स्किन केयर रिलेटेड एक प्रोडक्ट लेके आए हैं, जिसमें आपको कौन से Raw Materials चाहिए होंगे, deionized water, almond oil, glycerin, cosmetics ingredients, surfactants, thickeners, emulsifiers, fragrance additives. ये सारी चीज़ें आपको Raw Material चाहिए होगी जो आपको शॉप्स पे अवेलेबल होती है, होलसेल मार्केट में अवेलेबल होती है, तो आप वहाँ से परचेज कर सकते हो जहाँ से आपको सूटेबल हो। लेकिन ये सारे Raw Materials बहुत ही नीडेड है, इनके बिना एक भी चीज़ नहीं हो, इनके बिना आप नहीं बना सकते हो आलमंड क्रीम।
अब बात करते हैं कितना एरिया आपको चाहिए होगा। अगर आप स्मॉल स्केल पे स्टार्ट करो तो 1500 से 2000 स्क्वायर फीट एरिया आपको चाहिए होगा। और अगर आपको फुली ऑटोमेटिक मशीन्स चाहिए जिसमें एरिया भी बहुत ज़्यादा लगता है तो वहाँ पे आपको 4000 से 5000 स्क्वायर फीट चाहिए होगा। फुली ऑटोमेटिक यहाँ पे इसलिए बताया गया है क्योंकि अगर आपको डायरेक्ट लार्ज स्केल पे ही स्टार्ट करना है, आपको लगता है कि नहीं आप ये business को बहुत ही अच्छे से हैंडल कर सकते हो, बहुत ही अच्छे से चला सकते हो, तो आप डायरेक्टली, और अगर आपके पास उतना कैपिटल भी है, सारे Raw Material आपके पास अवेलेबल है, तो आप चार से पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का एरिया ही प्रेफर करना। उसके बाद बात करते हैं इसके प्रोसीजर की कि कैसे आप बनाया जाएगा। सबसे पहले आपको ऑयल, ऑयल बेस्ड जितने भी आपके पास चीज़ें हैं, जैसे कि ग्लिसरीन हो गया, वाटर हो गया, ऑयल हो गया, ये सारी चीज़ें सबसे पहले आपको मतलब एक वेसल में डालना है। जो वेसल यूज़ होता है उसके अंदर आपको डालना है और स्टर करना है, उसको हीट करना है, उसको स्टर करना है, उसको उसके बाद में इन सारी चीज़ों को स्टीम करना है और थोड़ी थोड़ी देर में इनको स्टर करना है। उसी के बाद आपको इसके अंदर एडिटिव्स और थिकनर्स, ये दोनों चीज़ें ऐड करनी है। ये कॉस्मेटिक इंग्रेडिएंट्स है जो आपको ऐड करने पड़ेंगे। और उसी के बाद आपको इसे वैक्यूम इम्यूल्सिफायर में डालना पड़ेगा। यहाँ पे आपकी जो क्रीम है बहुत ही अच्छे से, मतलब जल्दी से जल्दी इसमें मिक्स हो जाएगी और जल्दी से जल्दी आपकी क्रीम रेडी हो जाएगी। ये बेसिकली ये जो मशीन है ये इसी के लिए बनाई गई है। नॉर्मली ये क्रीम के लिए नहीं, आप कोई भी क्रीम बनाना चाहो, अगर आप आपका business सिर्फ एक चीज़ से, एक चीज़ आपको नहीं करना, आपको सिर्फ आलमंड क्रीम नहीं बनानी, आपको साथ ही में बहुत तरह की क्रीम्स बनानी, तो भी आपको यही सारी मशीन्स लगेगी, यही मशीन लगेगी। और आगे हम आपको मशीन्स भी बताएंगे कि कितनी सारी मशीन चाहिए आपको। और साथ ही में वैक्यूम इमल्सिफायर से आपकी जो कंप्लीट हो जाएगी, जो भी आप प्रोसीजर कर रहे हो वो प्रोसीजर आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। और फिर बाद में आप चेक करोगे, सबसे पहले इसकी क्वालिटी चेक की जाएगी, उसके बाद इसका पीएच लेवल चेक किया जाएगा जो फाइव टू सेवन के अंदर ही होना चाहिए, ना उससे कम होना चाहिए ना उससे ज़्यादा होना चाहिए। अब यहाँ पर बात करते हैं मशीन्स की। आलमंड क्रीम बनाने के लिए vacuum emulsifier, homogenizer machine, steam jacketed mixer vessel, boiler, filling and packaging machine. तो ये सारी आपको मशीन्स चाहिए होगी जिससे आप अपना पूरा business बना बना सकते हो। और साथ ही में पूरा मतलब सारी क्रीम्स क्रीम्स आपकी इन मशीन से बन जाएगी। अब यहाँ पे आपको इक्विपमेंट्स भी चाहिए स्टोर करने के लिए। स्टोरेज टैंक चाहिए होगा, कूलिंग टावर्स चाहिए होंगे, कन्वेयर्स चाहिए होंगे, बीन्स, अदर्स हैंडलिंग इक्विपमेंट्स, ये सारे आपको इक्विपमेंट्स भी चाहिए होंगे आलमंड क्रीम बनाने के लिए।
अब बात करते हैं इलेक्ट्रिसिटी। अगर आप स्मॉल स्केल पे स्टार्ट कर रहे हो, आपको 10 से 15 किलोवाट की इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होगी। और मैन पावर कितना चाहिए होगा? अगर आप सेमी ऑटोमेटिक मशीन्स के साथ स्टार्ट करते हो अपना business तो छः से आठ लोग आपको चाहिए होंगे। और फुल फुली ऑटोमेटिक से अगर आप स्टार्ट करते हो तो तीन से चार लोग में भी आपका business हो जाएगा। उन छः से आठ में आपके पास दो अनस्किल्ड लेबर होंगे, दो स्किल्ड लेबर होंगे, उसके बाद जो क्वालिटी चेक करते हैं वो भी होंगे साथ ही में, और आपका जो अकाउंटेंट होगा वो भी लोग होंगे। ये सारे लोग आपके छः से आठ लोगों में आ जाएंगे। और यहाँ पे फुली ऑटोमेटिक में यहाँ पे सिर्फ अकाउंटेंट, क्वालिटी चेक करने वाला और एक दो देख रेख के लिए चाहिए होगी। आपकी सारी मशीन्स खुद ही अपना काम कर लेगी। अब यहाँ पे Investment की बात करते हैं। यहाँ पे Investment आपको चाहिए होगा सेमी ऑटोमेटिक में पंद्रह से अठारह लाख का और फुली ऑटोमेटिक में 25 टू 27 लाख आपको चाहिए होगा। इतना Investment आपको करना ही पड़ेगा अगर आपको ये business स्टार्ट करना है। और जहाँ पे आपकी प्रॉफिटेबिलिटी होगा स्मॉल स्केल पे अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो आठ से दस टका आपकी प्रॉफिटेबिलिटी होगी। बाकी आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कितनी प्रॉफिटेबिलिटी, लाइक कितने मार्जिन्स आप रखते हो, और मतलब आप जैसे जैसे सेल करोगे वैसे वैसे आपकी मार्जिन्स, अगर लोगों को आप पे ट्रस्ट और बढ़ रहा है, आप अच्छी क्वालिटी अच्छी क्वालिटी दे रहे हो, तो उसके बाद आप अपनी जो मार्जिन लेवल है वो भी बढ़ा सकते हो। License आपको कौन कौन से चाहिए होगा business स्टार्ट करने के लिए? GST, Udyam, NOC from pollution board, cosmetic and drug control board, factory license. ये सारे License आपको चाहिए होंगे एक क्रीम फैक्ट्री स्टार्ट करने के लिए। यहाँ पे आप आलमंड क्रीम फैक्ट्री स्टार्ट कर रहे हो तो ये business बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और शानदार है, जहाँ पे डिमांड भी अच्छी है और प्रॉफिटेबिलिटी भी अच्छी खासी है। तो अगर आपको ये business स्टार्ट करना हो तो आप कर सकते हो। और, और हमने बहुत सारे ऐसे business दिए हुए हैं हमारे चैनल में, आप उनसे भी गो थ्रू कर सकते हो। और भी ऐसे चैनल हम लेके आएंगे आपके लिए, तो उसके लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा बाय सब्सक्राइबिंग आवर चैनल, और साथ ही में लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.